नमस्कार श्वागत करते इस वक्त बड़ी खबर चाती कस्तर फट्यकांड के बाद में तीन ऐसी मैलाओं का तलास जारे उत्तर प्रदेश के पुलिस अलग-अलग राज्यों में लगातार छा बिमारी कर रही है इस दोरान नितीश कुमार को मिट्टी में मिलाने का समराट च नाम आएगा उत्तर प्रदेश से अखलेस्यादों का दावा सभी सीटों पर चुनाओं लड़ने का वादा ममता बनर जी ने भी कहा तीस तरह बड़ा मुर्चा त्यार करेंगे बीजेपी से नराज लोग और कॉंग्रेस से नराज लोग करेंगे हमारा समर्थन समराट चौ शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी और मुख्य समचार से उससे पहले इस वीडियो को लाइक जरू कर दीजेगा जनकारी के मुताबिक इस वक्त नितीश कुमार को मिट्टी में मिलाने का बयान दिया है और ये बयान शमराट चौधरी ने दिया है शमराट चौधरी म भूचाल सा मचा हुआ है बीजेपी के परदेश अध्यक्ष का ये बयान कैसे क्यों जिस इंसान को कभी जिया नरेंद्र मोदी और अमीच साथ जैसे बड़े रण रितिकारों ने जटका नहीं दिया उससे समराट चौधरी जटका कैसे देंगे शमराट चौधरी के पास ऐ किस तरीके से समराट चौधरी देंगे जटका किस तरीके से मिलाएंगे मिठी में खबरे निकल कर शामने आ को रुजगार दो और वाओं के लिए हमेशा से करत रहो बिहार के यूवा जब बिहार के लोग जब समर्थन नहीं जब भाहाकार जजेकार हमारी मचेगी तो किसी में ऐसी चमधा नहीं जो हमें हरा सके यग दिर59 या辉 और तिजश्वी आदो की नाम की चर्चा तेजी से आगे बढ़ रही है ऐसे में क्या है तिजश्वी आदो के लिए आपका समर्थन अपनी राय कॉमेंट में लिक्या बताईएगा अगर आपको भी लगता है कि तिजश्वी बेस्ट सीम बिहार होंगे तो इस वीडियो पर प पहली प्रत्मित्ता और विस्वास रहा करती है बड़ी खबर निकल कर शामने आ रही है क्या ही ये बड़ी खबर बिहार के सभी सिक्षकों को साफ किया गया है और कहा गया है कि हमेशा बिहार के सकूलों का मीडिया कामरे को शामने जो एक्सपोज होते हैं जो कहा जाता है क ये ठीक नहीं ऐसे में अब इस मामले पर कदा भी चीजों को बरदास नहीं क्या जाएगा मामले पर पूरी तरीकों से जियां एलोट मूट पर नितिश कुमार की शरकार है नितिश कुमार की सरकार ने साफ तोर पर बताया कि किसी भी तरीके से जुकना नहीं है लडाई को वाकिस ये या आपकी पहली प्रात्विक्ता हो सकती है हलाकि अब नितिश्कुमार असली मुद्दे पर हैं मानते हैं कि बिहार के पहले के सिक्षक ठीक नहीं है इसे लिए बिस्वास सब सब पर नहीं क्या दा सकता जास तो होगी सब की होगी merit list की भी जाहत छोगी बड़ी कबा निकल के शामने आ रहे लालू पुर्शाद यादो को ले कर गे लालू पुर्शाद यादो आज चर्चा में क्यूं लालू पुर्शाद यादो की नाम की चर्चा आखिर क्यूं आईए सबसे पहले लिये चलते हैं बिहार की रणनीती और राजनीती में बिहार के गरीबों को हमेशा से अधिकार का पाठ पढ़ाया बिहार के लोगों को हमेशा से कुर्सी पर बैचना शिखाया चपल क्या होता है और आखों में आखों को डाल कर अधिकारियों से कैसे बाचित की जाती है वो नाम थे सिर्फ लालू पुर्शाद यादो और ऐसा ग्रेट फूल नेम था बिहार के लिए ये भले ही आज उन्हें बदनाम किया जाता हो या साजी सो सड़ें थो चाहिए जो कुछ भी हो लेकिन लालू पुर्शाद यादो हमेशा से ऐसे रहें अब माना जाएंगे लालू चचा का एक बार फिर्शाद देखने को मिलेगा नया चोराबा और ऐसे में ये किस तरीके से चर्चा देखने को मिलेगा आपको बताते हैं लोग सवाच उनाएं में किर्णी टांस प्लांट के बाद में लालू पुर्शाद यादो डिजिटल पुर्शाद पुर्शाद और वीडियो के माध्यम से मैसेज को पहुचाने में रहेंगे सफल बड़ी खबर और बड़ी जनकारी आईए नई खबर के शाद बढ़ते हैं जियां बिहार के चर्चित चेहरा और जिसे माना नितीस और तिशश्वी ने एक नेता लेटर में लिख करके कहा कि मनिश का सब ना तो पत्रकार ना तो यूट्यूबर सिर्फ एक नेता है जो पिछली बार बिधान सवा चुनाव चनपटिया से लड़ा था अच्छा खासा भोट भी मिला पर चोट नहीं माल पाया और यहीं चोट अब आ करके मार रहे है राजनीति करने के लिए दो राज्यों को भड़गाने का प्रयास था ये बात शुत्रों के हवाले से आईटीटी को मिली थी इस बात को लेकर के आईचीची जिया कहीं से शुरजनी करने की स्थिदी में नहीं लेकिन जो शुत्रों ने हमें बताया उस ख़वर उगमने चलाया अब मनिश का सब के लिए तमिलाडू से लेकर के बिहार तक मुस्किले बढ़ रहे हैं ऐसे में शुप्रिम कोट का दरवाजा खटखटाने के बाद में 28 तारीक के परणाम पर शब की निगाहें क्या होगा मनिश का सब के लिए ये सब को सोच में डाल चुका है मनिश का सब के चहेते लोगों ने इस वक्त पूजा अर्चना भी सुरू कर दी है क्या है कुछ जनकारियां समय के साथ सब कुछ पहुचाते रहेंगे बताते रहेंगे बड़ी खबर निटीश कुमार को लेकर क्या रही है या निटीश कुमार ने हमेशा से बिहार के उनत्ती चाहा है और माना जरेक इस वक्त बिहार के लोगों के लिए सिर्फ नितीश कुमार एक नाम नहीं है इमोशनल टच भी है जब से वह राज़त के साथ गए है बीजेपी का चेहरा बिहार में डाई में जुआ है ये बात कहा गया है लेकिन अब हकिकत तो जनता बताई की चुनाव के वक्त में माना जरएक नितीश बाबू की इस वार क्या होगी स्थिती ये वक्त बताएगा पर आपको समझना चाहिए कि नितीश कुमार को लेकर के लडाईया जारी है और नितिश कुमार को मिट्टी में मिलाने का बिहार के बीजेपी के परदेश अध्यक्ष शम्राठ सिन का अगर बयान सामने आता है तो ऐसा बयान क्यूं? और किस तरीके से? एक नेता का ऐसा बयान, जिस नेता ने अभी ने नवेले बिहार के परदेश अध्यक्ष के लोगी मोडल काम करेगा यह तमाम जनकारिया शोसल मेडिया पर तेजी शे वाइरल शमय के शाथ बताया ऐसा है गा बड़ी कवर निकल शामने आ रहे है श्वक्त और बड़ी कवर यह है कि आज जियाद चर्चा इस बात को ले करके कि अमित्सा क्या करेंगी भाया अमित्सा को ले करके खूब मजबवाल और अमित्सा ही अमित्सा ऐसे में अमित्सा को ले करके कुछ नहीं जनकारिया आईए बिस्तार से बताते हैं अमित्सा ने देश और दुन्या में अपने डाम की डंका पीटा है लेकिन डंका तो पीटना है लोकसभा के चुना में लोकसभा के चुना में अमित्सा जियां भारत के सभी लगभक सीटों पर खुद के दावेदारी को मजबूत और बीजेपी को सकती साली बताया कहा बीजे जो हमें अच्छा लगता है गडवन्न होता है क्योंकि गडवन्न तो दिलों का टच है और इमस्नल है ऐसे में देश में सिर्फ बीज़ेपी भाईया बीज़ेपी की नाम की चर्चा इस वक्त खूब सुर्ख्यों में बड़ी कबा निकल को शामने आरे इस वक्त जियां राहूल गांधी को लेकर गे राहूल गांधी लगतार चर्चा में है और क्यूं है आईए आपको बताते हैं राहूल गांधी का कल भवन खाली करा लिया गया राहूल के आखों में आसू और दर्द का वो जलकाओ था जिसक इसकी जनता ने 19 सालों से जिस घर में रहने का मौका दिया था सरकार ने एक जटके में उस घर से बहार निकाल फेका हमने सरकार का सम्मान किया हमने भवन को खाली कर दिया भवन आपको जब जैसे मन करे ले सकते हैं भवन की चाबियां भी स्वाप दी उन्होंने कहा कि हमारे लिए जब तक सभागत था जब मैं हां था आज कहीं न कहीं जो कुछ भी हुआ इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है जेल जाना पड़ा तो जाओंगा लड़ा या लड़नी पड़ी तो लड़ूंगा लेकिन जो लोग हमें परशान कर रहे हैं जो लोग हमें ये कोशिश कर रहे कि मान हानी से दबा दें नहीं दबूंगा फिर आओंगा फिर बोलूंगा फिर जेल जाओंगा पर बोलता रहूंगा क्योंकि गरीबों के लोगों के साथ और शमर्थन में काम करने का अंदाज है बड़ी कबानी कलकर शामने आरे इस वक्त बिहार में बिहार में शंपुन शराबंदी कानून के बाउज़ोद भी जहरीली शराबों के शेवन और मौत के बाद में आज लगतार चर्चा हो रही है ऐसे में क्या है ये नई चर्चा आईए सबसे पहले आपको चौकाने वाली खबर बता देते हैं बिहार में इस वक्त मौाउजे का ऐलान हो चुका है किसी भी ब्यक्ति की जहरीली सराब की सेवन से मिर्थू के बाद में उसे पैसा दिया जाएगा सरकार का आदेश है कि उसे पैसा दिया जाए समय के साथ सरकार की इस नियंतर और कानून के साथ ही नि वीडियो को जादस जादस शेयर करना ना भूलिएगा नीचे दियागा रेट कलर के बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजएगा जैहिंद